श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। आपके आपके बच्चे के जीवन में भी बहुत अधिक विवाह की अड़चन आ रही है, बात बनते बनते अटक जाती है और शादी की काफ़ी उम्र हो गई है, तो यह उपाय आपको ज़रूर से करना चाहिए। दो उपाय ऐसे हैं जिसे सरलता से आप कर लेंगे तो आपके जीवन में जो बच्चे के विवाह की दिक्कत है वह पूर्ण रूप से खत्म होगी और हमेशा ही उनके विवाह के योग बनना आरंभ हो जाएंगे, भले ही कितनी ही उम्र हुई हो। बहुत आजमाया हुआ और बहुत सरल उपाय है जिसे कोई भी व्यक्ति कर सकता है और इसका अनंत लाभ मिलता ही है। कब कैसे करें, किस स्वरूप में करें, ध्यान से सुने। यह उपाय किसी भी महीने की अष्टमी को किया जा सकता है क्योंकि माता दुर्गा को समर्पित वह तिथि होती है और साथ ही किसी भी शुभ दिन में, सोमवार के दिन जो कि माता रानी और महादेव को समर्पित दिन है, मंगलवार, किसी भी प्रदोष व्रत, किसी भी मासिक शिवरात्रि, किसी भी अमावस्या, किसी भी पूर्णिमा के दिन यह उपाय किया जा सकता है। लाभ आपको होना ही है। किसी भी शुभ तिथि को देखकर जब बच्चे परेशान हो गए हों, उम्र निकलती जा रही हो, तो आपको एक मिट्टी का पात्र ले लेना है, छोटा सा कलश जैसा देख रहे होंगे स्क्रीन पर आप। ऐसे में गुरुजी कहते हैं यह मिट्टी का पात्र आपके भाग्य की रेखाओं को प्रबल कर सकता है। इसमें भर लेने हैं आपको पूर्ण चावल, ठीक है, पूर्ण चावल भरने हैं। चावल जो है खंडित ना हो, इस बात का ध्यान रखते हुए इसमें आप चावल भर लीजिए। माता अशोक सुंदरी का स्मरण कर कर आपको उपाय करने के लिए एक लाल चुन्नी की आवश्यकता पड़ेगी। दस पंद्रह रुपये में किसी भी पूजा के स्टोर पर दस पंद्रह रुपये की लाल चुन्नी मिल जाती है, वह ले लीजिए। एक बेलपत्र आपको उपाय के लिए के लिए चाहिए और साथ ही एक सिक्का चाहिए, ठीक है। एक रुपये का सिक्का, दो रुपये का, पाँच रुपये का, जैसा भी हो एक सिक्का ले रख लीजिए। चावल आप मिट्टी के पात्र में भरेंगे तो आप सभी किसी शुक्रवार की तिथि पर भी यह उपाय लाभ देगा, क्योंकि माता रानी की तिथि वह होती है। तो आप सभी को उस चावल को भर लेना है विशेष तौर पर उस कलश के अंदर, ठीक है। कलश के अंदर आपने चावल भर लिया पूरी तरह से। उसके बाद ऊपर आपने एक बेलपत्र रख लिया, एक रुपए का सिक्का रख लिया, ठीक है। निरंतर माता अशोक सुंदरी का स्मरण करें, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम महामंत्र का जाप करें, ध्यान करें और अपनी मनोकामना बोलें। जो बच्चे कर रहे हैं तो वह करें। अगर आप स्वयं अपने भाई के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने लिए कर रहे हैं तो अपनी मनोकामना बोलें। अब इस चुन्नी से ऊपर से इसे बांध लीजिए या दबा लीजिए, जैसे ढक लेने का कार्य करना है। अब सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में स्नान इत्यादि से निवृत्त होकर किसी भी माता रानी के मंदिर में, माता दुर्गा को मंदिर हो, माता काली का मंदिर हो या माता रानी का कोई भी स्वरूप का मंदिर हो, आपकी कुल देवी मैया का मंदिर हो, वहाँ जाकर आप सभी को यह रखी हुई जो आपने भर रखे हैं चावल और विशेष तौर पर उसमें एक रुपये का सिक्का, एक बेलपत्र आपने डाल रखी है, उसे अपनी मनोकामना कहकर लाल चुन्नी से ऊपर से ढककर माता अशोक सुंदरी का स्मरण कर कर आप सभी को यह विशेष तौर पर जो आपने मटका ले रखा है, छोटा सा कलश स्वरूप ले रखा है, उसे आप सभी को विशेष तौर पर समर्पित कर कर आ जाना है, वहाँ रख कर आना है पूरा का पूरा, ठीक है। गिराना नहीं है किसी भी स्वरूप में, पूरा का पूरा आपको अपनी मनोकामना कहकर माता रानी के किसी भी स्वरूप के मंदिर में रख कर रख के यह जो है मनोकामना आपको माता अशोक सुंदरी का स्मरण करते हुए कहना है, इस बात का ध्यान रखें। तुरंत ही गुरु जी कहते हैं मात्र तीन महीने में आपका विवाह पक्का हो जाएगा।
रोग, कष्ट, संकट, पीड़ा से भी मुक्ति मिलना आरंभ हो जाएगा। तो करके देखिएगा, माता अशोक सुंदरी के नाम का यह माता रानी का उपाय, एक बेलपत्र, एक रुपए के सिक्के का उपाय और एक जो है चावल, जैसे चावल चंद्रमा से संबंध रखता है और माता लक्ष्मी के स्वरूप माने जाते हैं। मिट्टी का कलश तो पितरों के नाम का होता ही है और ऊपर से जो लाल रंग की चुन्नी है वह तो अद्भुत है ही। तो कोई पैसा समय तो लगना है नहीं, पंद्रह बीस रुपये का काम है और क्यों ना आपके जीवन में जो विवाह की अड़चन हो रही है विश्वास से कर लेंगे तो निदान होना ही है। करके देखिएगा, लाभ आपको मिलेगा। हमने बात कर ली प्रथम उपाय की, बढ़ते हैं दूसरे सरल से उपाय की तरफ। गुरुजी कहते हैं यह उपाय है ताला और चाबी का। आप जानते होंगे ताला हमारे भाग्य की रेखाओं को मजबूत करता है और ताला जो है शनि और राहु से भी संबंध रखता है, ऐसी मान्यता है। यह माता लक्ष्मी को भी बहुत अधिक प्रिय होती है। तो लंबे समय से आपके विवाह की बहुत अधिक अड़चन हो गई है तो आपको एक ताला और एक चाबी ले लेनी है। यह कब लाना है? किसी भी गुरुवार के दिन ला सकते हैं, घर पर आप शुक्रवार के दिन ला सकते हैं, परंतु किसी भी स्वरूप में आप जो है इसे शनिवार और मंगलवार के दिन घर ना लाएं। रविवार के दिन भी लाना अच्छा नहीं माना जाता क्योंकि यह शनि राहु से संबंध रखती है। ठीक है जी, किसी सोमवार के दिन ला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। किसी गुरुवार के दिन ला सकते हैं, किसी भी शुक्रवार के दिन आप दुकान से खरीद कर लेकर आइए। खरीद कर लाने के बाद ज़्यादा बड़ा नहीं, छोटा सा ही ताला खरीद कर लाइएगा और उस ताले को जो है आप सभी दुकानदार से ही कहें कि इसे बंद कर दीजिए, ठीक है। वह बंद कर देगा और आपको डब्बे में भरकर वह डब्बे में छोटे से में दे देगा। ज़्यादा बड़ा ताला लाने की आवश्यकता नहीं है, वही बंद कर देगा, वही जो है डब्बे के अंदर रख लेगा। अब आप सभी को क्या करना है कि शुक्रवार की रात को यह जो ताला चाबी है आपको जो है विशेष तौर पर इसमें थोड़ा सा सिंदूर और थोड़ा सा हल्दी लगा देनी है, ठीक है। हल्दी जो है आपको खोलना नहीं है ताला, इस बात का ध्यान रखना है। सिर्फ इसमें हल्दी और कुमकुम आपको अपनी मनोकामना कहकर लगा देनी है। तिलक के रूप में लगा सकते हैं, बिंदी स्वरूप में लगा सकते हैं, इच्छा आपकी है। लगा देने के बाद शुक्रवार की रात अपने तकिए के आसपास कोई टेबल रखिए, कोई कुर्सी रखिए, उसके ऊपर यह ताला और चाबी आपको रख देना है, ठीक है। अब शनिवार की सुबह आपकी मनोकामना जो भी रही हो, ठीक है, जैसे आपके काफ़ी लंबे समय से बच्चों की बात बनते बनते अटकती है, मांगलिक दोष है, शनि राहु की कोई दिक्कत है या किसी ने कोई बंधन कर दिया है शादी का या कोई परेशानी उसके हो गई है और साथ में कोई भी दिक्कत उसके हो रही है, तो आप सभी को उसे जो हल्दी कुमकुम लगा हुआ ताला है आप सभी को डब्बे सहित, ताला में से जो चाबी है वह आपको खोलने का प्रयास नहीं करना है, जैसा है वैसे ही रखनी है। किसी भी मंदिर में आप माता लक्ष्मी और जो है श्री हरि विष्णु के मंदिर में छोड़ कर आ सकते हैं, महादेव और जो है माँ गौरी के मंदिर में छोड़कर या किसी भी माता रानी के मंदिर में, कुल मिलाकर यह किसी देवी मंदिर में आपको तो शनिवार की सुबह या दिन भर में जब भी जाना हो आपको छोड़कर आ जाना है। कहा जाता है ताला और चाबी भाग्य की रेखाओं को प्रबल कर सकते हैं और यह शनि राहु के सबसे बड़े दान के रूप में भी जाने जाते हैं। जो चाबी होती है वह राहु की प्रतीक होती है और ताला जो है वह जो है शनि का प्रतीक माना जाता है। तो ताला चाबी का यह सर्वश्रेष्ठ उपाय, हल्दी कुमकुम जरूर लगाना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। आपको किसी भी दिव्य मंदिर में विश्वास से करना है कि मेरे बच्चे के, जब आप इस ताला चाबी को डब्बे सहित ही उस मंदिर में रख के आएंगे ना, तो अपनी मनोकामना बोलिएगा कि मेरे बच्चे की जो वैवाहिक दिक्कत है, जो संतान की दिक्कत है, जो मेरे बच्चे की बहुत अधिक परेशानियां चल रही हैं, मेरे भाई की परेशानी चल रही है, उनका निदान हो जाए, ऐसी प्रार्थना करते हुए आप सभी को यह दिव्य उपाय किसी भी पुष्य नक्षत्र में कर सकते हैं, किसी अष्टमी पर कर सकते हैं, किसी शनिवार कर सकते हैं। जो प्रथम वाला उपाय है, दूसरा वाला तो शनिवार के दिन पर्टिकुलर करना ही है। तो इस तरह ताला चाबी का उपाय आपके भाग्य की रेखाओं को प्रबल कर सकता है। तमाम तरह के जो है उपाय बताए गए हैं ज्योतिष शास्त्र में, वास्तु विज्ञान में, तो उनमें से कोई भी एक उपाय करें, निश्चित ही विश्वास से करेंगे, थोड़ा समय लगेगा परंतु लाभ आपको होना ही है। कोई भी चैनल से संबंधित और वीडियो से संबंधित प्रश्न हो तो कमेंट्स के द्वारा पूछ लीजिएगा, सभी सवालों के जवाब आप प्राप्त करेंगे। चैनल पर नए हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। सावन का महीना आने वाला है, जितना संभव हो महादेव और माँ गौरा की आराधना करेंगे ना तो मनचाहा प्रेम मिल जाएगा, विवाह की अड़चन दूर होगी, संतान सुख होगा। साथ के साथ पशुपति व्रत भी आप मनचाही विवाह की प्रार्थना के तहत कर सकते हैं। आपके भाई या आपकी बहन का विवाह होगा, आपका विवाह स्वयं होगा और साथ ही रोग कष्ट संकट पीड़ा से भी मुक्ति मिलना आरंभ हो जाएंगी। इन दिनों यह परेशानी सभी के जीवन में हो रही है, जो कि बहुत अधिक परेशान व्यक्तियों को करने लगी है।